Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो क्या आप लोग तैयार हैं आज के MARATHON TEST के लिए? वापस से मैं आप, आपको बता दूं कि अभी जो है इधर का ब्रॉडबैंड जो नेटवर्क है वो अभी बंद चल रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से मोबाइल नेटवर्क से मुझे ये लाइव सेशन करना पड़ रहा है। तो इसके लिए थोड़ा सा अगर कुछ प्रॉब्लम आए तो आप लोग थोड़ा उसको एडजस्ट कर लेना, ओके। तो आज देखिए आपके सामने आने जा रहा है आज का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेशन, जिसका नाम है आपका IDIOMS AND PHRASES, ओके। तो देखिए आज जो IDIOMS AND PHRASES का ये जो टेस्ट है, इसका सबसे बड़ा खास बात क्या है कि इसमें जो है जो भी क्वेश्चंस हैं वो 2017 से लेकर 2019 तक के पूछे गए क्वेश्चन हैं, ओके। तो यहाँ पर जितने भी जो प्रीवियस में आए हैं उसको तो एक बार पढ़ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बहुत ही स्पीड के साथ, बहुत ही स्पीड के साथ जो है आज हम लोगों को ये टेस्ट अपना देना है, ओके। टोटल जो है यहाँ पर 150 क्वेश्चंस हैं और आप समझिए कि इस 150 में अराउंड मेरा अपना मानना है कि 120 प्लस तो आपका सही होना चाहिए। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलेंगे 5 सेकेंड्स का टाइम और उसी 5 सेकंड के अंदर में जो है आपको आंसर देना है। तो क्या आप लोग तैयार हैं? एक बार थम्स अप करके लाइक करके सेशन जो है स्टार्ट हम लोग कर देते हैं, ओके। चलिए तो यहाँ पर सब लोग रेडी हैं, एक बार जल्दी से आप लोग बोल दें yes we are ready, then we can start. चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना पहले क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, ठीक है। सुमन रियली हैज डैश। देखिए कुछ कभी-कभी एग्जाम में इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, कि Suman has, Suman really has dash, she moved to a new house just a month back but already has a lovely garden. यहाँ पर आपका इडियम क्या आने वाला है? चलिए आंसर, 5 सेकंड का आपका टाइम है और यहाँ पर हो गया आपका टाइम फिनिश। देखिए लवली क्या है, यहाँ पर ग्रीन फिंगर्स जो है आपका करेक्ट होगा। Suman really has green fingers, okay. She move to a new house just a month back but already she already has a got lovely garden. Very good, सबका सही आया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 2 आ चुका है आपके स्क्रीन पर, ठीक है। हर एक क्वेश्चन के लिए चलिए क्वेश्चन मैं पढ़ता नहीं हूँ, 10 सेकंड का आपको टाइम देते हैं, आप लोगों को आंसर देना है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ही रहेगा, 10 सेकंड्स का स्टॉप वॉच लगा देते हैं और आपको आंसर देते जाना है, ताकि एक तरह से रियल टेस्ट हो जाए आपका।
चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ पर आपका correct answer turn a blind eye होने वाला है आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर आ चुका है थर्ड, आपके सामने टाइम भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। एकदम रियल टेस्ट की तरह फीलिंग करना है ताकि जल्दी से जल्दी हम लोग बहुत सारे सेशन जो है कर सकें। यहाँ भी हो गया आपका टाइम फिनिश कि during the staff meeting there was a lot of, ठीक है, ruckus since May didn't dash with the authorities. तो यहाँ पर आपका क्या होने वाला है थर्ड में सी आई टू आई जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आ चुका है और यहाँ पर आपके सामने टाइम भी स्टार्ट हो चुका है। चलिए IDIOMS and PHRASES है, टाइम हो गया फिनिश। तो देखिए हुप इट अप, इसका आपका आता है करेक्ट आंसर क्या होगा, enjoying in a noisy way usually in a group जो है आपका करेक्ट है। आप लोग एक काम कर दें, आप लोग यहाँ बता दें कि आपके लिए टेन सेकेंड सही है, पाँच सेकेंड सही है या फिफ्टीन सेकेंड सही है, ठीक है। आप यहाँ पर कमेंट पहले करें कि कितना सेकेंड का आपको टाइम चाहिए टेस्ट के लिए। ओके, यहाँ पर कितने सेकेंड का आपको टाइम चाहिए, जल्दी से आप लोग इसका समय बताएँ ताकि आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन भी आपको ही पढ़ना है, आपको ही ऑप्शंस पढ़ना है और क्या करेक्ट आंसर होगा वो भी आपको ही देखना है। पाँच सेकेंड, अरे बाप रे, दस सेकेंड रहने देते हैं, पाँच सेकेंड बहुत कम हो जाएगा। चलिए कोई नहीं। फिफ्थ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपके स्क्रीन पर आ चुका है और यहाँ हो गया time finish with a vengeance. यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा use to emphasise the degree to which something occurs जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सिक्स आ चुका है आपके सामने। सिक्स का आंसर क्या होगा, up against the wall. Up against the wall का इडियम आपका क्या होने वाला है, अप अगेंस्ट द वॉल. और यहाँ पर आपका इडियम क्या होगा up and against the wall का, कि in an in an inextricable situation जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, जो डिफिकल्ट सिचुएशन में होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका हो जाएगा रीप द व्हर्लविंड। यहां पर इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, रीप द व्हर्लविंड।
और देखिए वीप रीप द विल्ड विंड का इडियम होता है कि ये होता है एक तरह का suffer negative consequences as a result of one action जो है आपका राइट होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, of the first water, of the first water का इडियम आपका क्या होगा? ऑफ द फर्स्ट वाटर, तो ऑफ द फर्स्ट वाटर का इडियम यहां पर क्या होगा? राइट आंसर आपका होने वाला है आपका क्या? ऑफ द बेस्ट क्वालिटी जो है करेक्ट आंसर है। ऑफ द फर्स्ट वाटर यहां पर हो जाएगा of the best quality. Weather the storm, weather the storm का आपका आंसर क्या हो जाएगा? W E A T H E R, weather the storm. Right answer आपका होने वाला है वेदर द स्टॉर्म का कि survive a period of difficulty, ठीक है, survive a period of difficulty जो है आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका टेन आ चुका है कि स्पिन योर व्हील का आंसर क्या होता है? स्पिन योर व्हील्स। और देखिए स्पिन योर व्हील्स का IDIOMS होता है आपका कि waste your time in और एफर्ट्स, ठीक है, जब आप टाइम पास करते हो, समय की बर्बादी करते हो, तो उसको हम कहते हैं स्पिन योर व्हील्स कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 11 है आपके स्क्रीन पर कि wear the green willow, wear the green willow का यहां पर इडियम आपका क्या हो जाएगा? और यहां पे आपका होने वाला है वियर द ग्रीन विलो का correct answer suffer unrequited love जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12 की wild and woolly, wild and woolly का इडियम क्या होने वाला है आपका? राइट आंसर आपका हो जाएगा कि अनकाउथ इन अपीयरेंस और बिहेवियर जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यहां पर 13 क्या होने वाला है कि गिव इट अ विर्ल का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा यहां पर आपका कि to try out something, to try out something जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 14 कि jog someone's memory, jog someone's memory का यहां पर राइट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर आपका होने वाला है to cause someone to remember something जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। To cause someone to remember something, jog someone's memory. Question number 15 है be in the red, be in the red का करेक्ट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर आपका हो जाएगा टू बी इन डेप्थ, कर्ज में डूबा हुआ, ठीक है, खतरे के निशान पर है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है foot the bill. Foot the bill का करेक्ट आंसर क्या होगा? Idioms, foot the bill. Right answer हो जाएगा आपका टू पे फॉर समथिंग जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, to pay for something, foot the bill आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 17 है कैच 22। कैच 22 का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर यहां पर होने वाला है particular situation in which one can not do anything जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, अभी तक आप लोगों का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा है। बहुत अच्छी बात है कि प्रीवियस ईयर का रिवीजन आप लोगों ने बहुत बेहतरीन तरीके से किया है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका 18 आ गया है कि कैरी द कैन का आपका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है? Carry the can. Right answer यहां पर आपका क्या हो जाएगा? कैरी द कैन का हो जाएगा to take the responsibility of some misdemeanour जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 19, paper over the crack. Paper over the crack का यहां पर करेक्ट इडियम क्या होगा? देखिए, क्योंकि मेरा मानना है कि मैंने आपको हमेशा बोला है कि प्रीवियस ईयर को एकदम टिप पर आपके याद होने चाहिए, ठीक है, बार बार मैंने बोले हैं, तो क्वेश्चन देखते आपके दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए, दिमाग लगाने की ज़रूरत तो है नहीं, ठीक है। तो पेपर ओवर द क्रैक का करेक्ट IDIOMS आपका हो जाएगा टू हाइड प्रॉब्लम्स, ठीक है, टू हाइड प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम्स को छुपाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि be a dab hand at something, be a dab hand at something का करेक्ट आपका IDIOMS क्या होगा? Be a dab hand at something. और यहां पर देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका कि skilled in a particular area जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, किसी एक काम में आप माहिर हो, ठीक है, skilled in a particular area, be a dab hand at something. और जिसको याद नहीं है वो याद करते चले, रिवीजन करते चले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गेट क्रैकिंग। गेट क्रैकिंग का यहां पर करेक्ट IDIOMS क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा यहां पर टू स्टार्ट डूइंग समथिंग जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, get cracking, to start doing something. Very good. Next question है यहां पर अ हेयर्स ब्रेथ, इसका इडियम क्या होगा? अ हेयर ब्रेथ का, अ हेयर्स ब्रेथ का इडियम क्या होने वाला है?
राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि telling about the smallest possible amount और डिग्री ऑफ समथिंग जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है कि कम हेल और हाई वाटर, कम हेल और हाई वाटर का करेक्ट आपका इडियम क्या होने वाला है? यहाँ पर संचारी, तनु, साधना, एकता, भास्कर, रंजीता, अनुज, कार्तिक, अंजलि, ट्विंकल, ठीक है, वेरी गुड, परफॉर्मेंस तो अच्छा आ रहा है, शुभो राखी, वेरी गुड। नेक्स्ट है आपका कि कम हेल और हाई वाटर का होता है कि नो मैटर what, ठीक है, नो मैटर what आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 24 है कि ऑर्नेस्ट नेस्ट का आपका करेक्ट IDIOMS क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर आपका होने वाला है आपका अ ट्रबल सम सिचुएशन जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, troublesome situation. In the teeth of, in the teeth of का करेक्ट इडियम क्या होगा? इन द टीथ ऑफ, और राइट आंसर हो जाएगा आपका कि इन स्पाइट ऑफ समथिंग जो है आपका राइट आंसर है कि in teeth of, in spite of something. Next question है आपका in a flutter, in a flutter का करेक्ट इडियम क्या होने वाला है? राइट आंसर यहां पर हो जाएगा कि इन अ नर्वस स्टेट जो है, कन-, मतलब कंफ्यूजिंग स्टेट आपका हो जाएगा correct answer, in a nervous state. Next है आपका all Greek to me, all Greek to me का करेक्ट इडियम क्या होने वाला है यहां पर? काफी सिंपल है। राइट आंसर यहां पर हो जाएगा आपका कि इनकम्प्रीहेंसिबल जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, all Greek to me, incomprehensible. Next question है यहां पर 28 में कि मिली माउंटेड, ठीक है, यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका कि अनविलिंग टू स्टेट समथिंग जो है यहां पर मिली माउंटेड का करेक्ट IDIOMS होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 29 कि no love lost, no love lost का करेक्ट इडियम क्या हो जाएगा? वेरी गुड, 27 का आंसर सबका करेक्ट आया है। 29 में है कि no love lost, right answer हो जाएगा intense dislike, okay, intense dislike. Next question है out of sorts, out of sorts का करेक्ट IDIOMS क्या होगा गाइस? Come on.
इससे बेस्ट परफेक्ट रिवीजन आपका कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। पूरा कंप्लीट प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन यहाँ पर ले आए हैं, SSC mains, in fact CGL, CHSL सब का क्वेश्चन है यहाँ पर। तो आउट ऑफ शॉर्ट्स का आपका यहाँ पर इडियम होता है टू बी अनवेल जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि pay lip service, pay lip service का करेक्ट आपका IDIOMS क्या होने वाला है? पे लिप सर्विस। और राइट आंसर हो जाएगा आपका कि प्रिटेंड टू रिगार्ड जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 32 में है कि ripe up old scores, ripe up old scores का यहाँ पर करेक्ट IDIOMS क्या होगा? और राइट आंसर हो जाएगा राइप अप ओल्ड सोर्स का करेक्ट IDIOMS आपका होगा कि टू रिवाइव फॉरगेटन क्वारल जो है आपका करेक्ट आंसर है, to revive forgotten quarrel. Next question है rule to roost, to rule to roast का आपका क्या होने वाला है? और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा टू डोमिनेट जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 34 आ चुका है, अलार्म्स एंड एक्सक्यूशंस, इसका करेक्ट इडियम क्या होगा? तो अलार्म्स और एक्सक्लूजन्स का आपका करेक्ट इडियम होने वाला है कि कंफ्यूज्ड एक्टिविटी एंड अपरोअर जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि up in the air about someone और समथिंग, इसका इडियम आपका क्या हो जाएगा? Up in the air about someone और समथिंग। राइट आंसर यहाँ पे होने वाला है कि इस स्टील टू बी सेटल्ड जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गिव वन सेल्फ एयर्स, तो गिव वन सेल्फ एयर्स का इडियम क्या होगा? राइट आंसर है प्रिटेंड टू बी गुड, ठीक है, pretend to be good correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्फाबेट सूप, अल्फाबेट सूप का करेक्ट इडियम क्या होने वाला है? और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इनकॉम्प्रिहेंसिबल और कंफ्यूजिंग मिक्स जो है आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 38 है आपका कि be all one two, be all one two आपका क्या होने वाला है?
राइट आंसर हो जाएगा कि मेक नो डिफरेंस जो है ये आपका करेक्ट है। Next question 39, an article of faith, an article of faith का इडियम क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा कि अ फर्मली हेल्ड बिलीफ जो है यहां पर आपका राइट आंसर है। Next question, in the incidents, इसका इडियम क्या होने वाला है? इसका इडियम होगा आपका कि राइजिंग इन पावर और इन्फ्लुएंस जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है bring home the bacon, bring home the bacon का करेक्ट IDIOMS यहां पर क्या होगा गाइज? राइट आंसर हो जाएगा यहां पर कि सप्लाई मटेरियल सपोर्ट जो है यहां पर आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 42 है आपका कि have the ball at your feet, have the ball at your feet का करेक्ट IDIOMS क्या होगा? बहुत सारे लोगों को नहीं, एनटीपीसी का नहीं आया नोटिफिकेशन। तो have the ball at your feet का होगा कि to be in the best position to do something जो है यहां पर आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बनाना ऑयल, तो बनाना ऑयल का मतलब क्या होता है? कोई बात नहीं है रजनीगंधा, लेट हो गए हो तो। राइट आंसर हो जाएगा बनाना ऑयल का मतलब कि आप देखे हो, कभी सुने हो ये बात कि केले से तेल निकालना <laughs> एक तरह का नॉन सेंसिकल टॉक है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 में कि as fit as a fiddle का आपका करेक्ट इडियम क्या होने वाला है? As fit as a fiddle मतलब कि स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्गस आइड, इसका मतलब क्या होता है? एक ऐसा आंख जो बहुत ज्यादा ऑब्जर्व करता हो, ऑब्जर्वेंट जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू बिड डिफाइंस, इसका इडियम क्या होगा?
इसका मतलब हो जाएगा टू डिसरिगार्ड रेकलेसली जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका <clears throat> with bated breath. With bated breath का आपका ईडियम क्या हो जाएगा? विथ बेटेड ब्रेथ, इसका आंसर आपका हो जाएगा इन एनेक्सिटी जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है to clip one's wing. To clip one's wing का करेक्ट इडियम, इसका मतलब हो गया आपका कि टू रिस्ट्रिक्ट समवंस फ्रीडम, ठीक है, to restrict someone's freedom. Sir मेरा मॉक टेस्ट खरीदने के बाद भी बाई का ऑप्शन आ रहा है। मेरा सर मेरा मॉक टेस्ट खरीदने के बाद ही बाई, अरे आप लोगों को सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है ना कि जब आप पेमेंट करते हो वहाँ पर जो लिंक आपको दिया हुआ है स्टोर का, उसमें क्या होता है कि जब आपका पेमेंट हो जाए फिर आप पहले वाले पेज पे ही आना, वहाँ पर देखना डाउनलोड का वहाँ पर ऑप्शन आ रहा होगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। ये स्टोर मैंने इसलिए बनाया क्योंकि ऐसे में क्या होता था कि लोग मुझे पेमेंट करते थे फिर मुझे भेजना पड़ता था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वहीं पर आपका है, तो जब भी आप पेमेंट कर दे वहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आएगा मॉक वाले का, तो वहाँ पर तुरंत उसको आप डाउनलोड कर लिया कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका आ गया क्वेश्चन नंबर 49 की क्लोवेन हुफ। क्लोवेन हुफ का यहाँ पर इडियम क्या होगा? क्लोवेन हुफ का मतलब होता है कि कुछ खतरनाक खराब इरादा, द इविल इंटेंशन जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है ड्रैकोनियन लॉ, ये कैसा लॉ होता है? ड्रैकोनियन लॉ ये होता है आपका मतलब कि एक्सट्रीमली सेवरे लॉ जो होता है, ठीक है, extremely severe law. Next question है आपका to fall flat. To fall flat का करेक्ट इडियम क्या हो जाएगा आपका? इसका इडियम आपका होता है टू फॉल फ्लैट का कि to have no effect. To have no effect आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आ गया to gird up the lions. To gird up the lions का क्या होगा?
और यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है कि to prepare for hard work, ठीक है, to prepare for hard work आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर झलक रहा होगा कि high and mighty, high and mighty का IDIOMS क्या होने वाला है यहाँ पर guys? High and mighty, right answer यहाँ पर हो जाएगा आपका एरोगेंट, ठीक है, जो एरोगेंट रहता है, एरोगेंट करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है from स्ट्री फ्रॉम स्टीम टू स्टर्न, इसका IDIOMS क्या हो जाएगा? और ये PDF जो आपको बाद में मिलेगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट PDF होगा, इसको अच्छे से रिवाइज आप कर सकते हैं, जो भी सीजीएल वाले हों, सीएचएसएल वाले हों, स्टेनोग्राफर वाले वाले हों, ठीक है, क्योंकि ये पूरा प्रीवियस ईयर है, समझ रहे हैं। तो जो आपको नहीं आता है, जो आता है, जो आता है वो ठीक है, जो नहीं आता है उसको याद कर, कर लेना PDF से, ठीक है। चलिए from stem from stem to stern का आपका होता है कि all the way from the front of a ship to the back जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है आपका ओवर एग द पुडिंग, इसका मतलब क्या हो गया? ओवर एग द पुडिंग का करेक्ट IDIOMS क्या होता है यहाँ पर? राइट आंसर आपका हो जाएगा कि add unnecessary details to make something seem better और वर्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है to turn a new leaf, to turn a new leaf का करेक्ट IDIOMS क्या होता है? और यहां पर to turn over a new leaf का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा change one's behaviour for the better जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपका आ चुका है टेक अप द हैचेट, यहां पर आपका करेक्ट हो जाएगा क्या? Take up the hatchet. Right answer क्या हो जाएगा? प्रिपेयर फॉर और गो टू वॉर जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आ चुका है कि एट लूज इंड्स, इसका IDIOMS क्या होगा? At loose ends. Right answer होने वाला है आपका कि इन एन अनसर्टेन सिचुएशन जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विथ माइट एंड मेन, इसका इडियम क्या हो जाएगा? With might and main.
और यहाँ पे राइट आंसर है कि आपका with full force, with full force जो है आपका करेक्ट आंसर है, पूरी जी जान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि रफेल समबडीज फीदर, ओके, इसका इडियम क्या हो जाएगा? Ruffle somebody's feather and what is the right answer for this question. और यहाँ पर आपका होने वाला है annoy somebody. Ruffle somebody's feather का IDIOMS होता है एनॉय समबडी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कट शॉर्ट, कट शॉर्ट का आपका IDIOMS क्या होने वाला है? राइट आंसर हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा आपका? इंटरप्ट जो है राइट आंसर है, किसी के बात को बीच में इंटरप्ट करना, कट शॉर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बैड ब्लड, ठीक है, बैड ब्लड का आपका IDIOMS क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होता है इल फीलिंग, ठीक है, bad blood ill feeling. Next question है आपका a laughing stock, a laughing stock का करेक्ट IDIOMS क्या होगा आपका? राइट आंसर होने वाला है यहाँ पर कि ऑब्जेक्ट ऑफ लाफ्टर जो है आपका करेक्ट आंसर है, लाफिंग स्टॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन है make one's mark, make one's mark का इडियम क्या होता है? और इसका आंसर होता है डिस्टिंग्विश वन सेल्फ जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है throw in the towel, throw in the towel का इडियम क्या होता है? और इसका मतलब होता है एक्नॉलेज डिफीट, ठीक है, एक हार मान लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मेयर्स नेस्ट, इसका इडियम क्या होगा मेयर्स नेस्ट का? इसका इडियम होता है आपका वर्थलेस थिंग जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर a storm in a tea cup, a storm in a tea cup मतलब कि big fuss over a small matter, छोटी बातों को बड़ा बना देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर ब्लू ब्लडेड, ब्लू ब्लडेड का इडियम क्या होता है? <clears throat> राइट आंसर हो जाएगा ब्लू ब्लडेड का of noble birth, okay, of noble birth. Next question है यहाँ पर आ, आपका कि डू अ रोरिंग ट्रेड, इसका इडियम क्या होता है? डू ए रोरिंग ट्रेड मतलब कि हाईली सक्सेसफुल, हाईली सक्सेसफुल आपका करेक्ट है, आप ही का दबदबा चल रहा है। नेक्स्ट है keep body and soul together, keep body and soul together का इडियम क्या होने वाला है?
यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा to have just enough to sustain जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विल ओ द विस्प, ठीक है, विल ओ द विस्प का इडियम क्या होता है? राइट आंसर होता है आपका कि अनरियल इमेजिंग, अनरियल इमेजिंग आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cloak and dagger, cloak and dagger का करेक्ट IDIOMS क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होता है क्लॉक एंड डैगर का कि an activity that involves mystery and secrecy जो है आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर पाल्म ऑफ, पाल्म ऑफ का इडियम क्या होता है? इसका करेक्ट आंसर होगा to dispose of with the intent to deceive जो है आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका take the bull by the horns, मतलब क्या हुआ कि ग्रैपल द सिचुएशन करेजियसली जो है आपका राइट आंसर है, साहस से किसी भी चीज को फेस करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर अ जेंटलमैन एट लार्ज, और अ जेंटलमैन एट लार्ज का होता है a man without a job. Next lose face, मतलब कि बिकम एम्बैरेस्ड। ओके, नेक्स्ट है build a castle in the air, right answer क्या हो जाएगा? Build castle in the air मतलब कि ड्रीम, ख्वाब देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉल बैक ऑन, और फॉल बैक ऑन का मतलब होता है कि रिजॉर्ट टू समथिंग जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया go to rack and ruin, go to rack and ruin का करेक्ट क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Get into a bad condition. Okay, next आपका क्या है? Bite the dust, right answer क्या हो गया? सफर अ डिफीट जो है। ठीक है, नेक्स्ट है have a chip on one soldiers, have a chip on one soldier, यहां पर क्या होगा आपका?
राइट आंसर क्या होगा? नर्स अ ग्रूज जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका द सीमी साइड। सीमी साइड का मतलब हो गया आपका अनप्लीजेंट एस्पेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट है आपका too many chef are and not enough Indians. Okay, यहाँ पर क्या हो जाएगा? Too many chiefs and not enough Indians का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि एन इनसफिशियंट सिचुएशन आपका करेक्ट आंसर होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया in bad taste. In bad taste का इडियम क्या होता है? इन बैड टेस्ट का आपका इडियम क्या हो जाएगा? नॉट सुटेबल और ऑफेंसिव जो है आपका राइट आंसर है। Next, once and for all, और यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? Now and for the last time finally जो है आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ आ गया to heave and sigh of relief, और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि to suddenly feel very happy because something unpleasant has not happened और हैज एंडेड। नेक्स्ट है to be on cloud nine. यहाँ पर इसका मतलब क्या हो जाएगा? To extremely happy, to extremely happy, बहुत खुश। इन ब्लैक एंड व्हाइट, इसका मतलब क्या होता है कि a very clear choice that causes no confusion. Okay, next हो गया आपका, चलिए नेक्स्ट है out of date. Out of date का आपका इडियम क्या हो जाएगा? इसका मतलब होता है old fashioned. Okay, old fashion, out of date, ये तो हम लोग पढ़ते ही हैं। नेक्स्ट है आपका कि it goes without saying, it goes without saying.
इसका मतलब हो गया आपका कि something which is implied to be obvious. Okay, to let someone off, to let someone off का इडियम क्या हो गया? और इसका मतलब हो गया आपका कि to leave someone in the present state जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट हो गया आपका barking up the wrong tree, इसका मतलब हो गया looking in the wrong place. Okay, next हो गया call it a day. Call it a day का इडियम क्या होता है? कॉल इट अ डे का मतलब होता है कि to declare the end of a task जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका हो गया ball is in your court. Ball is in your court, इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया आपका कि it is up to you to make the next decision और स्टेप जो है आपका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट आपका हो गया कि best of the both worlds, best of both worlds, और इसका मतलब हो गया आपका कि a situation wherein someone has the privilege of enjoying two different opportunities. Okay, next आपका हो गया give somebody a ring. Give somebody a ring मतलब call someone on the telephone आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट आपका हो गया लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, मतलब हो गया try everything possible course of action in order to achieve something. Okay, next है get the message. Get the message का हो गया understand what is implied by a remark और एक्शन जो है आपका राइट है। नेक्स्ट है कीप एट बे, और इसका होता है आपका कि to control something and prevent it from causing you problems. और 100 क्वेश्चन हो गया कि to go off the air.
तो गो ऑफ द एयर का मतलब हो गया to stop broadcasting a radio और टीवी प्रोग्राम। ओके, तो यहाँ तक हो गया है और सोच रहे हैं कि ये 50 क्वेश्चंस जो है आ, आगे का जो बचा हुआ है ये आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा PDF को, ठीक है। जब आपको नीचे दे देंगे 150 क्वेश्चंस है, या करवाना है या नहीं करवाना है बता दीजिए। चलिए करवा ही देते हैं। चलिए तो रेडी हो जाइए। To make a fuss about, यहां पर क्या हो जाएगा इसका आंसर? चलिए 101 का यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका कि an excessive display of attention और एक्टिविटी जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है to go to somebody's head, to go to somebody's head का इडियम क्या होगा? इसका मतलब हो गया to make someone's dizzy और स्लाइटली ड्रंक जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया to make amends, to make amends का इडियम क्या होता है? टू मेक अमेंड्स। चलिए ठीक है, सब लोग बोल रहे हैं कि जाने के लिए, लेकिन पाँच मिनट में हो जाएगा सब, ठीक है ना। टू मेक अमेंड्स का मतलब हो गया टू कंपनसेट जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया the alpha and omega, the alpha and omega का आप, आपका इडियम क्या होगा? The alpha and omega, what is the right answer? यहाँ पर आपका होने वाला है the beginning and the end आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्रो अप द स्पंज, ठीक है, इस यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? थ्रो अप द स्पंज, यहाँ पे आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा आपका to surrender. Okay, next question है यहाँ पर कि to put a spoke in one's wheel, to put a spoke in one's wheel का आपका करेक्ट IDIOMS क्या होता है? राइट आंसर होता है आपका to put a difficulty in the way of progress, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर at loggerhead, at loggerhead का इडियम क्या होगा? एट लॉगर्स हेड, एट लॉगर्स हेड का होता है कि इन कॉन्फ्लिक्ट विथ समवन जो है आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a wild goose chase, a wild goose chase का इडियम क्या होता है? राइट आंसर होता है यूजलेस सर्च, बेकार का खोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो गया a moot point, a moot point का आपका करेक्ट इडियम क्या होता है? मतलब होता है डिस्प्यूटेड, ठीक है, ऐसा चीज जो डिस्प्यूटेड हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया speak and span, speak and span का इडियम क्या होगा? राइट आंसर होने वाला है neat and clean. Okay, next question हो गया आपका at the to draw the long bow, इसका इडियम क्या होता है? To draw the long bow, इसका मतलब होता है टू एग्जाजरेट करना, बढ़ाना, बढ़ा चढ़ा के बोलना, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो गया ऑल अगोग, ऑल एगोग का आपका इडियम क्या हो गया? इसका इडियम होता है अमेज्ड हो जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नॉट टू मीन्स मैटर, मतलब हो गया कि नॉट टू मीन्स मैटर का टू स्पीक आउट पोलाइटली जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका दिया हुआ है to go through fire and water, to go through fire and water का इडियम क्या होता है? इसका इडियम होता है to experience many danger in order to achieve something जो है आपका राइट हो गया। नेक्स्ट हो गया चिकन हार्टेड, चिकन हार्टेड का इडियम क्या होता है? चिकन हार्टेड का होता है कोवार्ड, ठीक है, जो बहुत कायर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है red letter day, red letter day का इडियम क्या होता है? यहाँ होता है इंपॉर्टेंट यानी कि सिग्निफिकेंट डे, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हो गया इंडेड इन अ फियास्को, इसका इडियम क्या हो जाएगा? Ended in a fiasco, right answer हो जाएगा कंप्लीट फेल्योर, पूरी तरीके से फेल हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया sow wild oats, sow wild oats का इडियम क्या हो गया? सो वाइल्ड ओट्स का मतलब होता है to waste time by doing foolish things. Okay, next question आपका दिया हुआ है कि live from hand to mouth, live from hand to mouth का इडियम क्या होता है? जल्दी से। इसका इडियम होता है to have enough money to live on and nothing extra. Okay, next question हो गया आपका to face the music, to face the music का इडियम क्या होता है? इसका मतलब हो गया to bear the consequences. Okay, next question हो गया pillar to post, pillar to post का इडियम क्या हो गया आपका?
राइट आंसर हो गया to place to another, one place to another. Next question हो गया हॉब्सन चॉइस। हॉब्सन चॉइस का मतलब क्या होता है? No real choice at all हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर हो गया कि एडम्स एल, इसका इडियम क्या होता है? इसका इडियम होता है वाटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आपका हो गया at one's wits end. At one's wits end का करेंट, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टू गेट पजल्ड जो है आपका राइट आंसर है। In a jiffy, in a jiffy का इडियम क्या होता है? इन अ जिफी का इडियम होता है आपका कि something that is done very quickly, बहुत तेजी से जो कर रहे हैं, जैसे अभी हम लोग कर रहे हैं इन अ जिफी। नेक्स्ट हो गया to steal a march. To steal a march का इडियम क्या होता है? टू स्टील अ मार्च का मतलब होता है to outshine. Okay, next question हो गया हरकुलिन टास्क। हरकुलिन टास्क आपका क्या हो गया? हरकुलिन टास्क का मतलब हो गया इंपॉर्टेंट टास्क, सॉरी इंपॉर्टेंट नहीं, वेरी डिफिकल्ट टास्क जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हो गया on tenter's hook. On tenter's hook का करेक्ट इडियम क्या होता है? इसका इडियम होता है इन एनाक्सियस सस्पेंस जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा the thin end of the wedge, ठीक है, वेज, यहां पर आपका क्या होगा? The thing, the thin end of the wedge का इडियम क्या होता है? मतलब होता है स्टार्ट ऑफ हार्मफुल डेवलपमेंट आपका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट आपका हो गया टू एक्सेप्ट गाउंटलेट, यहां पर आपका क्या होगा? टू एक्सेप्ट द गाउंटलेट मतलब टू एक्सेप्ट द चैलेंज आपका हो जाएगा। 20 क्वेश्चंस रहने देते हैं, ये आप खुद से रिवीजन कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर उम्मीद है कि जो 130 क्वेश्चंस अभी तक हुए हैं उसमें आप लोगों को कुछ ना कुछ तो अच्छा स्कोर आया ही होगा। 150 क्वेश्चंस में कितना आपका टोटल स्कोर आया है कमेंट ज़रूर करना आप लोग। जो लोग सेशन को अभी तक नहीं देख पाए हैं, इसकी इंपॉर्टेंस को नहीं समझ पाए हैं, उनको उस इंपॉर्टेंस को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये एक लौता एक ऐसा वीडियो है जिसके तहत आपका 2017 से लेकर 2019 तक के सारे रिवीजन हो जाएंगे, ठीक है। सारे जो हार्ड क्वेश्चंस थे वो यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा जो भी क्वेश्चंस IDIOMS के आएंगे प्रीवियस से वो इजी होंगे, एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो भी आप सॉल्व कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। तो इन्हीं शब्दों के साथ, इन्हीं अच्छे मोटिवेशन के साथ मैं आपसे दूर जा रहा हूँ, दूर नहीं हालांकि 2-3 घंटे के लिए बस दूर जा रहा हूँ। रात में आपका ऑल इंडिया मॉक टेस्ट जो है वो आपका होने वाला है। अगर हुआ तो बीच में अक्टूबर या नवंबर मंथ का करंट अफेयर्स का मैराथन टेस्ट आपका ले लेंगे, ठीक है। लेकिन इस पर करेंगे विचार, अभी करते हैं। तब तक के लिए अभी हम जा रहे हैं, आप लोगों से ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।